भाई लोग मुझे पता है आप लोग वीडियो पर की क्लिक किये हो आप लोग इसलिए क्लिक किये हो क्यूंकि आप लोग भी लाइट रूम से अपना बेक्ग्राउंड बनाते बनाते ठक गए हो लेकिन बेक्ग्राउंड अच्छे तरीके से नहीं बना पाते हो तो मैं friends बहुत ही अच्छा application लेके आगया हूँ जो कि Lightroom से बहुत ही कमाल application है और आप स्रिप one click में इसमें background बना सकते हैं तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा interesting है friends तो सबसे पहले तो आप लोग चैनल को subscribe कर लिजें कि एडिटिंग से related इसके वीडियो आती रहते हैं तो चलिए friends सबसे पहले हम आपको editing करने के बारे में बताएंगे तो सबसे पहले तो friends हम आपको एक demo दिखाएंगे कि किस तरीके से photo edit होगा उस application में तो चलिए friends सबसे पहले हम वीडियो को start करते हैं सबसे पहले तो friends अपना photo ले लेना है कोई साभी जिसका बेक्ग्राउंड बनाना वो स्रिफ बेक्ग्राउंड ठीक है ना कियुकि मेरा वीडियो स्रिफ बेक्ग्राउंड के उपर ही है face के उपर में बताऊंगा बर थोड़ा बहुत बताऊंगा इस application में और थोड़ा बहुत face के बारे में research किया हूँ तो थोड़ा बहुत ही बताऊंगा तो चलिए हमारा टूल open हो रहा है थोड़ा सा loading ले रहा है और इसमें जो भी बताया हूँ बहुत ही अच्छे अच्छे trick बताया हूँ और इसमें एक और सबसे अच्छी बात है कि आप one click में blur कर सकते हैं कैसे हमारा photo blur हो रहा है वह से ही आप same to same one click में blur कर सकते हैं कि बहुत सारे भाई लोग को blur करना बहुत ही अच्छा लगता है फोटो में blur रहता है तो फोटो का एक जान आ जाता है और clarity आ जाता है deep retouch के भी बारे में है और every retouch है जो बहुत सारे retouch है इसके बारे में इसमें दिया है आप लोग छेरचर करके देख लिजएगा आपको जो अच्छा लगेगा वो बढ़ा लिजएगा इसमें shadow भी है shadow भी आप बढ़ा सकते हैं उसके बाद friends अब आपको क्या करना यहां background के उपर click करना है तो background के उपर click कीजेगा तो देखिए इसमें बहुत ही imaging imaging आएगा आपको filter जो की लगाना होगा देखिए आप लोग बहुत सारे भाई लोग के photo में देखते होंगे ऐसे effect लगे रहता है तो इसी application से लगाता है इतना imaging imaging effect तो आप भी लगा सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से उसके बाद friends अब आपको क्या करना है मैं बता रहूँ उसके बाद अड्जेक्ष्ट करने का भी इसमें आता है आप white violence को बढ़ा सकते है इफेक्ट में देखिए कि effect में भी बहुत आच्छा आच्छा आजाएगा उसके बाद filter में भी आपको बहुत ही अच्छा आच्छा face पर tune डालने के लिए आ जाएगा देखिए कैसे मैं डालके दिखा रहूँ यहां पर बहुत सारे unlimited face पर tune डालने के लिए हैं आप लोग डाल के देख लिएगा बहुत ही अच्छे तरीके से हमारे face पर टून आएगा देखिए कितना अच्छा दिख रहा है इससे हमारा photo में एक और जान आ जाता है क्योंकि face पर टून होता है न तो क्या बता है भाई बहुत ही अच्छे तरीके से लगता है आपका photo तो आप भी इससे face पर टून डाल लिजाए क्योंकि imaging imaging इसमें टून है अब में बाद friends रहा जाती है तो हमारी background के एक पर तो सबसे पहले तो देखिए इसमें हम कुछ छेरचार करके दिखा देंगे उसके बाद friends background के उपर क्लिक करेंगे background के उपर क्लिक कर देने का बाद guys अब हमारा बारी आता है one click में background बनाने का तो सबसे पहले तो यहाँ पर एक और background मिल जाएगा बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें friends all limited आपको background मिल जाएगा आप जितने scroll किजेगा उतना अच्छा अच्छा background मिलेगा आपके photo पर जो भी suit करेगा आप अच्छे तरीके से match कराके लगा लिजेगा ठीक है ना उसके नीचे भी background आ जाता है friends बट आपको logging करना पड़ेगा उसके बाद ही यह future one होगा तो मैं अभी logging नहीं किया हूँ तो यह one नहीं हो रहा है उसके बाद देखिए यहाँ पर बहुत सारे आ जाएंगे आपको background आप unlimited background यहाँ से लगा सकते हैं तो हे ना बहुत ही कमाल का trick तो आप लोग भी अपना ऐसे सा बेग्राउंड लगा के और बहुत ही अच्छे लेबल का photo editing करके और अपने दोस्तों को चौका दीजिए यूँकि बहुत ही अच्छा application है और बहुत ही अच्छा से work कर रहा है application तो friends उमीद करता हूँ यह वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा वीडियो अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए और बैल आइकन दबाद दीजिए चलिए friends मिलते हैं निवेक प्रेस वीडियो में तब तक के लिए धन्याबाद और सबसे बड़ी बात तो यह रहा जाती है application तो application friends प्लेश्टोर पर मिल जाएगा application का नाम है लेंसा एप आप प्लेश्टोर से इसली डाउनलोड कर सकते हैं